आज की video में मैं आपको इंटरनेट के 7 aise websites के बारे में बताऊंगा जो कि काफ़ी यूजफुल और मजेदार होंगी। और एक वेबसाइट तो ऐसी है जिससे आप अपने फ़ोन से ही किसी के भी फ़ोन में कोई भी ऐप इंस्टॉल कर सकते हैं। और साथ ही साथ मैं आपको Google assistant के 3 cool tricks भी बताऊंगा जिन्हें यूज करके आपको मजा आ जाएगा। तो इंट्रो को छोटा रखते हुए video स्टार्ट करते हैं। earth.nullschool.net website में नासा द्वारा हर 3 घंटे में डेटा जारी की जाती है, जिसमें आप धरती के किसी भी हिस्से के विंड स्पीड, विंड डायरेक्शन को काफी आसानी से देख सकते हैं। और आप यहां इस अर्थ पे क्लिक करके और भी बहुत सारे फीचर्स को एक्सेस कर सकते हैं, जिससे आपको और भी इंफॉर्मेशन जानने में आसानी होगी। अगर आपको अपने फ्री टाइम को बिना बोर हुए पास करना है तो ये वेबसाइट आपके लिए बहुत मजेदार रहेगी। इस वेबसाइट का नाम quickdraw.withgoogle.com है। इस वेबसाइट में जाकर आपको let's draw पर क्लिक करना है और वहाँ लिखे हुए ऑब्जेक्ट को ड्रॉ करना है। लेकिन ड्रॉ करने के लिए आपको सिर्फ 20 सेकंड्स का टाइम मिलेगा और हर स्टेप पर इसकी एआई आपको बताती रहेगी कि आपकी ड्राइंग किस चीज़ से मैच कर रही है।
I see rainbow. Or helmet. Or nose. Or hat. Oh, I know, it's snail.
मान लीजिए आप किसी के घर के खिड़की से ताका झांकी कर रहे हैं और तभी घर का मालिक आपको पकड़ ले, तब तो आपको पिटने से कोई नहीं बचा सकता। लेकिन एक वेबसाइट है जिसका नाम window-swap.com है। इस वेबसाइट में जाकर आप किसी के खिड़की से अंदर का नज़ारा तो नहीं, लेकिन खिड़की से बाहर का नज़ारा जरूर ले सकते हैं। आपको इस वेबसाइट में आने के बाद बस इस पर क्लिक करना है और ये वेबसाइट आपको दुनिया के किसी रैंडम विंडो के बाहर का व्यू और वहाँ के एनवायरनमेंट का साउंड सुनाएगी। और यहाँ पर आप उस जगह का लोकेशन भी देख सकते हैं और इस पर क्लिक करके चाहे तो आप विंडो को चेंज भी कर सकते हैं। कई बार ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म भरते टाइम आपको अपना फोटो अपलोड करना पड़ता है, लेकिन वहां पर लिमिटेशन होती है कि आप सिर्फ कुछ केबी या एमबी के इमेज को ही वहां पर अपलोड कर सकते हैं। तो उस इमेज की क्वालिटी को बिना लूज किए आप उसे कंप्रेस कर सकते हैं। तो आपको बस squoosh पर आना है और इस पर क्लिक करके इमेज को सिलेक्ट कर लेना है और उसके बाद ये वेबसाइट उसे खुद ही कंप्रेस कर देगी और बस आपको यहाँ पर क्लिक करके उस इमेज को डाउनलोड कर लेना है। अब जो मैं आपको वेबसाइट बताने जा रहा हूँ उसके एआई एल्गोरिदम को देखकर आप पूरी तरह से चौंक जाएंगे। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ vocalremover.org की। इस वेबसाइट में जाकर आप ब्राउज my files पर क्लिक करके किसी गाने को सेलेक्ट कर लीजिए और उसके बाद ये वेबसाइट उस गाने को प्रोसेस करके उस गाने के वोकल्स और म्यूजिक को अलग-अलग कर देगा और आप चाहे तो उस गाने के वोकल्स या म्यूजिक को डाउनलोड भी कर सकते हैं। मान लीजिए अर्जेंटली आपके पेरेंट्स को अपने फ़ोन में कोई ऐप इंस्टॉल करना है, लेकिन उन्हें ऐप इंस्टॉल करना नहीं आता, लेकिन आप चाहे तो अपने फ़ोन से ही उनके फ़ोन में कोई भी ऐप इंस्टॉल करवा सकते हैं। बस आपको गूगल पे जाकर लिखना है play.google.com और इसमें एंटर करते ही आप उनके ईमेल को लॉगिन कर लीजिए जिनके फ़ोन में आपको ऐप इंस्टॉल करना है। और उसके बाद आप ऐप को सर्च करके इंस्टॉल पर क्लिक कीजिए और फिर दोबारा इंस्टॉल पर क्लिक करके ईमेल पासवर्ड को कंफर्म कर दीजिए, जिसके बाद वो ऐप सीधे आपके पेरेंट्स के फ़ोन में इंस्टॉल हो जाएगा।
वेबसाइट नंबर वन पर जाने से पहले अब जान लीजिए Google assistant के कुछ cool tricks. मान लीजिए आपको किसी से बात करनी है, लेकिन दिक्कत यह है कि सामने वाले को हिंदी नहीं आती और आपको इंग्लिश नहीं आती, तो उसके लिए आप Google assistant को कमांड दीजिए बी माई हिंदी इंटरप्रेटर, और इसके बाद आप जो भी हिंदी में बोलेंगे सामने वाले को इंग्लिश में सुनने को मिलेगा, और जब सामने वाला इंग्लिश बोलेगा तो आपको हिंदी में सुनाई देगा। क्या आप जानते हैं कि आप अपने Google assistant में ही शॉपिंग लिस्ट बना सकते हैं? आपको ऐसा करने के लिए बस Google assistant को कमांड देना है क्रिएट अ शॉपिंग लिस्ट, और उसके बाद जो प्रोडक्ट आपको लिस्ट में ऐड करना है आप उसका नाम बोल दीजिए, जिसके बाद Google assistant उसको लिस्ट में ऐड कर देगी। अगर आपको भी कोई सामान कहीं पर रखकर भूल जाने की आदत है तो आपके लिए उस बात को Google assistant याद रखेगी। आपको बस ये कमांड देना है, जैसे कि remember that I put my key on the table, और जब आपको याद ना रहा हो तो बस Google assistant को बोलिए ओपन मेमोरी, और उसके बाद ये आपको बता देगी जो आपने इसे याद रखने को कहा था। अगर आपको सी और सी के अजीबोगरीब क्रिएचर्स के बारे में जानना पसंद है तो ये वेबसाइट आपको जरूर पसंद आएगी। इस वेबसाइट का नाम neal.fun/deep-sea/ है। इस वेबसाइट में आते ही आपको ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा और उसके बाद आपको ऊपर की तरफ स्क्रॉल करते जाना है, और आप जितना स्क्रॉल करेंगे उतना ही सी के डीप में जाते हुए अलग-अलग सी क्रिएचर्स को देख पाएंगे, और ये सफर काफी लंबा होने वाला है, तो जाइए और समुद्र के डीपेस्ट पॉइंट तक एक्सप्लोर कीजिए। अगर आपको video थोड़ी सी भी इन्फॉर्मेटिव लगी तो चैनल को सब्सक्राइब करके video को लाइक कर दीजिए। तो मैं मिलता हूं आपसे अगले video में, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।